राधे फ्रेंड्स, जय श्री कृष्णा। स्वागत है आप सभी का radhekrishnabhakti में। आज की इस वीडियो में हम नवरात्रि की बहुत ही सरल पूजा विधि देखेंगे। अगर आप जॉब करते हैं, स्टूडेंट है या फिर किसी अन्य कारण से पूजा में ज़्यादा समय नहीं लगा सकते तो भी आप बहुत ही सरल तरीके से नवरात्रि का पूजन कर सकते हैं। तो देखिए, नवरात्रि का पूजन आप बिना ज्वारे बोए, बिना कलश की स्थापना किए भी कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं कि हम कम समय में नवरात्रि का संपूर्ण पूजन कैसे कर सकते हैं। तो नवरात्रि का पूजन करने के लिए सबसे पहले हम चौकी लगा लेंगे। चौकी पर हम लाल रंग का वस्त्र बिछा लेंगे। इसके बाद हम थोड़े से चावलों का आसन देकर माता रानी की फ़ोटो को विराजमान कर लेंगे। आप मूर्ति या फोटो जो भी हो आपके पास उनकी पूजा कर सकते हैं। इसके बाद हम माता रानी के सीधे हाथ की तरफ थोड़े से चावल रखकर जल से भरकर कलश रखेंगे। कलश पर हम स्वस्तिक बना लेंगे और कंठ पर हम मौली बांध लेंगे। कलश को खाली नहीं छोड़ा जाता है, क्योंकि हम कलश की स्थापना नहीं करें फिर भी हमें एक कलश जल का भरकर रखना है। कलश में हम एक सिक्का डाल देंगे। आप चांदी का भी सिक्का डाल सकते हैं। इसके बाद हम एक प्लेट में चावल भरकर कलश पर रख देंगे। अब हम थोड़े से चावल रखकर गणेश जी को विराजमान कर लेंगे। इसके बाद हम शुद्धिकरण कर लेंगे। अब हम दीपक जला लेंगे। इसके बाद हम रोरी से गणेश जी को, माता रानी को तिलक करेंगे। फोटो में विराजमान हम सभी माता रानी को तिलक करेंगे। इसके बाद हम गणेश जी को वस्त्र स्वरूप कलावा समर्पित करेंगे और माता रानी को हम चुनरी समर्पित करेंगे। इसके बाद हम फूल समर्पित करेंगे सभी को। तो अगर आपको लाल फूल मिल जाए तो बहुत ही अच्छा है, नहीं तो आपको जो भी फूल मिले आप वो समर्पित कर सकते हैं। इसके बाद हम भोग लगा देंगे। तो बतासे का, फल का हम भोग लगा देंगे। आप चाहे तो मिठाई का भी भोग लगा सकते हैं। इसके बाद हम कुछ दक्षिणा समर्पित कर देंगे। आप नवरात्रि के पहले दिन या लास्ट के दिन दक्षिणा समर्पित कर सकते हैं। किसी भी एक दिन समर्पित करना होता है। अब हम छोटा सा हवन कर लेंगे। नवरात्रि में हवन का विशेष महत्व होता है, तो हम छोटा सा मिट्टी का एक पात्र ले लेंगे। इसमें हम दो कपूर डाल लेंगे और इसके बाद हम दो लौंग का जोड़ा डाल देंगे। ध्यान रखें, हमें लौंग फूल वाले ही लेने हैं। इसके बाद हमने जो बतासे का भोग लगाया है उसमें से थोड़ा सा बतासा लेकर अग्नि में समर्पित करेंगे। इसके बाद हम जल समर्पित कर देंगे। अब हम आरती कर लेंगे। तो गणेश जी की, माता रानी की हम आरती कर लेंगे। आरती के बाद हम हाथ जोड़कर माता रानी से क्षमा याचना करेंगे और अपनी मनोकामना पूर्ति के लिए प्रार्थना करेंगे। तो इस तरह से हम बहुत ही सरल तरीके से नवरात्रि में पूरे नौ दिन पूजन कर सकते हैं।
पूजन के बाद हम जल के लोटे से सूर्य देवता को अर्घ दे देंगे और जो भी भोग प्रसाद है वो हम सब में बांट देंगे। और देखिए, ये जो कलश की स्थापना की है, जो कलश भर कर रखा है हमने जल से, हमें ये नहीं उठाना है। पूरे नौ दिन तक ये कलश चौकी पर ही रखा रहेगा। चौकी हमें दसवें दिन उठानी है, क्योंकि नवरात्रि की नौ दिन तक पूजा माता रानी की होती रहेगी। दसवें दिन ही हम चौकी उठाएंगे और जो जल से भरा हमने कलश रखा है उसका जल हम पूरे घर में छिड़क देंगे और बाकी जल हम पौधों में डाल देंगे। नवरात्रि पूजन की विधि बहुत ही सरल है। थोड़े से प्रयास से माता रानी प्रसन्न हो जाती है और हमारी सभी मनोकामनाओं को पूर्ण करती है। अगर आपको नवरात्रि पूजन का ये सरल विधि पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you. Radhe Radhe, जय श्री कृष्णा।